याद क्या तुझको दिलाएं तेरा पैमान जाना जाना, अब के तजदीद वफा का नहीं इम्कान जाना।
शुरू हो गई तुम्हारी इमोशनल ब्लैकमेलिंग, लेकिन मैं तुम्हारी बातों में बिल्कुल नहीं आऊंगी। मैं जा रही हूँ।
जी जान, this is not fair. अभी मेरी बातें ही नहीं शुरू हुई तो खत्म कब होंगी?
तुम्हारी बातें तो कभी खत्म नहीं होंगी। ठीक है, तुम फैसला कर लो, तुम्हें मुझसे बातें करनी है या हसान से?
ठीक है, जाएं आप।
पहले तुम्हें इरम पर तरस आ रहा था कि उसका मियाँ उसके साथ अच्छा नहीं करता, वो बहुत ज्यादा मेंटली डिस्टर्ब है, और अब उसका बच्चा लेकर आ गई है। या तो उसका शौहर तुम्हें घर में बर्दाश्त नहीं कर रहा था और अब अपना बच्चा लाने की इजाजत दे दी है।
जाना।
इरम, तुम्हारे पास मायरा का कोई दूसरा नंबर है?
नहीं, उसके पास तो एक ही नंबर है। क्यों रेहान, लाल की तबीयत तो ठीक है ना?
ये तो मुझे भी नहीं पता। मैं उन दोनों को घर छोड़कर अपनी मीटिंग अटेंड करने अपने ऑफिस गया था। जब वापस आया हूं तो दोनों घर पर मौजूद नहीं है। और कब से मैं मायरा का फोन ट्राई कर रहा हूँ, वो अपना फोन भी रिसीव नहीं कर रही है।
ऐसे कैसे हो सकता है? उसने तो इस तरह कभी भी नहीं किया। चाहे कितना भी बिजी हो, कॉल जरूर रिसीव करती है।
मुझे परेशानी हो रही है इरम, कहीं वो बिलाल को लेकर हॉस्पिटल तो नहीं गई?
अल्लाह ना करे लाल की तबीयत ना खराब हो।
अच्छा इरम, तुम्हें उसके घर का पता है?
नहीं, अभी मौका ही नहीं मिला पूछने का।
कैसे पता चलेगा इरम कि वो बिलाल को लेकर कहाँ गई है?
तुम तुम परेशान मत हो, अब मैं उसे थोड़ी देर में फिर से कॉल करती हूँ, हो सकता है कि रिसीव कर ले।
अच्छा, वो जैसे ही फोन रिसीव करे ना, मुझे फौरन कॉल करना, मैं बाहर जा रहा हूँ उसे ढूंढने के लिए।
तुम बाहर कहाँ जा रहे हो? कहाँ ढूंढोगे उसे?
और क्या करूँ इरम, घर में बैठकर परेशान होता रहूं क्या?
तुम घर में ही रुको। तो तुम बाहर गए और पीछे वो आ गई तो फिर क्या करेगी?
अच्छा ठीक है, फिर मैं घर पर ही रुकता हूँ, लेकिन प्लीज तुम उसका फोन ट्राई करती रहो, मैं भी ट्राई कर रहा हूँ।
ठीक है। मेरा
आपको पता है आज हमने कितना एंजॉय किया।
बेटा आप लोग कहाँ गए थे?
हम आइसक्रीम खाने गए थे, आंटी ने मुझे मेरा फेवरेट फ्लेवर मुझे खिलाया।
बेटा आपको पता है कि आपकी तबीयत खराब, आपको आंटी को मना करना चाहिए था, आपने आइसक्रीम क्यों खाई?
वो मैं ठीक हूँ।
अच्छा बेटा आप अंदर जाइए, मुझे आंटी से बात है। अंदर जाइए बेटा। आपको अंदाजा भी है कि मैं इसके लिए कितना परेशान था। आपका फोन कहाँ है?
फोन घर पे ही रह गया था।
ग्रेट, एहसास जिम्मेदारी नाम की इतनी सी भी चीज है आप में? और आपको तो पता है कि उसको बुखार था, और बुखार में
बुखार नहीं था उसे, वो ठीक।
अगर वो ठीक था तो मुझे आपको यहाँ बुलाने की जरूरत ही नहीं पड़ती। वो तो बच्चा है, आप तो समझदार थी, आपको तो पता था कि बुखार में।
Okay, I am really sorry.
Sorry? तो सॉरी कहने से काम नहीं बनेगा। अगर उसकी तबीयत ज्यादा खराब हो गई तो जिम्मेदार कौन होगा?
देखिए आप
इरम की दोस्त से और तवक्को ही क्या की जा सकती। मेरी ही गलती, मुझे आपको यहाँ बुलाना ही नहीं चाहिए। इससे तो अच्छा था कि मैं अपनी मीटिंग ही कैंसिल कर देता।
मिस्टर रेहान, अगर मैं खामोश हूं ना तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप बोले जाएं। मैं उसे बाहर इसलिए लेके गई थी क्योंकि वो इरम से ज्यादा आपको मिस कर रहा था, उसका ध्यान बटाने के लिए ले गई थी मैं। बहुत शुक्रिया कि मुझे घर बुलाकर मेरी इज्जत अफजाई की आपने।
मायरा आपका।
हाँ हेलो, तुम्हें मेरे आने का कैसे पता चला? ओह, तो पापा से बात हुई है तुम्हारी, तो फिर मुझसे क्यों मिलना चाहती हो? नहीं नहीं, मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ, वो बात वहीं खत्म हो गई थी। अरे नहीं नहीं, तुम आ जाओ, फिर बैठ के बात करते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज।
तब बदतमीज इंसान है, बात करने की तमीज ही नहीं है उसमें।
इरम के घर जाने से साफ मना कर दो।
अब नहीं जाऊंगी, बहुत हो गई हमदर्दियां।
अपना मूड अच्छा करो। चलो
ठीक है मेरा मूड। तुम बताओ तुम्हारा दिन कैसा गुजरा?
बस ठीक था। आज हसान बॉस ऑफिस नहीं आए थे।
तो तुमने उन्हें पूछा नहीं कि वो क्यों नहीं आए?
मैं क्यों फोन करके पूछूं? बॉस हैं, जब दिल चाहे आए, जब दिल चाहे ना आए। मेरा फोन करने का क्या बनता है?
क्या पता तुम्हारा पूछना अच्छा लगे।
कल जब ऑफिस आएंगे तो खुद पता चल जाएगा।
अच्छा चलो फिर मुझे फोन दो, मैं पूछती हूँ।
मुझे फोन ऑन नहीं करना, तुम भी नहीं करोगी।
अच्छा तुम्हें क्या लगता है सिर्फ तुम्हारे पास है नंबर उनका?
मायरा, मैंने मना करा ना तुम्हें, कोई जरूरत नहीं उन्हें कॉल वॉल करने की।
चलो मैं आती हूँ थोड़ी देर में।
किन सोचों में गुम है मेरी बेटी?
पापा आप कहाँ चले गए थे आप?
बेटा मैंने कहा तुम तो देर से आओगी, लिहाजा अपने कुछ काम निपटा के आ जाऊं।
पापा आपसे एक बात पूछूं?
एक नहीं दो बात पूछो।
पापा आपको हसान कैसा लगता है?
बेटा ये कैसा सवाल है?
बताए ना कैसा लगता है पापा?
तुमसे हुमा ने कोई बात की है क्या?
जी पापा।
तुमने क्या जवाब दिया?
कुछ नहीं, उन्होंने कहा कि जल्दी जवाब देने की जरूरत नहीं, अच्छी तरह सोच लो फिर बताना। लेकिन पापा।
बेटा अगर तुम्हें हसान पसंद नहीं है तो?
नहीं पापा ऐसा कुछ नहीं, वो मेरा बहुत अच्छा दोस्त है और मुझे बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मुझे डर लगता है कि अगर उसने पहले की तरह मना कर दिया तो।
देखो बेटा, तुम दोनों को जिंदगी एक साथ गुजारनी तो दोनों की पसंद और नापसंद माने रखती है। अगर हसान को तुम पसंद नहीं हो या तुम्हें अपना लाइफ पार्टनर बनाने में कोई एतराज है तो इस बात को यहीं खत्म कर दो। कम से कम तुम लोगों की दोस्ती तो कायम रहेगी ना।
जी पापा।
देखो बेटा, जो भी फैसला करना है ना सोच समझ के करना।
प्यार में सोच का क्या काम पापा, हसान सिर्फ मेरा, किसी और का हो ही नहीं सकता।
हेलो जी, आपके असल में असिस्टेंट को अजीब सा लग रहा था आपसे ये पूछना कि आप ऑफिस क्यों नहीं आए, तो मैंने सोचा पूछ लूं कि तबीयत कैसी है आपकी?
जी बिल्कुल ठीक, पर कुछ मसरूफियात थी इस वजह से ऑफिस नहीं आया। आप बताएं आप कैसी हैं?
मैं बहुत अच्छी।
वो तो आप हैं ही। अच्छा बताएं आपकी जॉब कैसे जा रही है?
वो तो खत्म हो गई।
क्यों?
लंबी कहानी है, फुर्सत से सुनाऊंगी। आप घर कब आ रहे हैं?
जब आप कहें।
तो बस फिर आप कल डिनर हमारे साथ करेंगे।
कल थोड़ा मुश्किल होगा क्योंकि आज मैंने ऑफिस से ऑफ किया था। I know कि कल ऑफिस में बहुत काम होगा और मे बी नूर थोड़ा लेट हो जाए।
आप हमारे लिए एक डिनर का टाइम ही निकाल सकते। नूर ने इतनी मेहनत की है और मुझे लगता है शायद आपको हमारे घर आना।
ऐसी कोई बात नहीं, मैं इन बॉस और एम्प्लॉयज़ के चक्कर में नहीं पड़ता। मेरे एम्प्लॉयज़ तो मेरी फैमिली की तरह। आप नूर को समझाएं, ऐसी कोई बात नहीं।
तो फिर आप कल आ रहे हैं?
अच्छा ठीक है, मैं आ जाता हूँ।
चले, सी you then, अल्लाह हाफिज।
आपने उन आंटी को क्यों डांटा?
बेटा मैंने उनको डांटा तो नहीं, मैं तो उनसे बात कर रहा था।
पापा आपने उनको डांटा, आपने मेरी फ्रेंड को नाराज कर दिया।
आपकी फ्रेंड? वो आपकी फ्रेंड कैसे हो सकती हैं? वो तो बहुत बड़ी हैं आपसे।
तो क्या हुआ, मेरी दूसरी आंटी से भी दोस्ती हो गई। दोनों बहुत अच्छी है पापा। पता है उन लोगों ने ना मुझे आइसक्रीम खाने से मना किया था, पर मैंने ही उनसे जिद करी थी।
आपने जिद क्यों की आइसक्रीम खाने की? आपको पता है आपकी तबीयत खराब?
पापा आपको पता है मम्मा भी मुझे आइसक्रीम खिलाती थी तो उससे मेरी तबीयत ठीक हो जाती थी। ये देखिए मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
ये बात आपने मुझे पहले क्यों नहीं बताई?
और ये मम्मा मेरा सीक्रेट था, अगर मैं आपको बता देता तो आप मम्मा और मुझसे नाराज हो जाते।
बेटा मैं आपसे नाराज नहीं हो सकता।
I love you papa.
I love you too बेटा। चलो आप सो जाओ, आपकी तबीयत ठीक नहीं।
तुम मुझसे नाराज नहीं हो तो फिर ठीक से बात क्यों नहीं कर रही?
मैं तुमसे नाराज नहीं हूँ।
फिर मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि तुम अभी तक।
कम ऑन फायजा, कुछ और बात करो।
ये शादी का कार्ड है।
अरे वाह, तुम्हारी शादी? लेकिन ये तो।
हाँ, वो तो मुझे उसी वक्त छोड़कर चला गया था।
लेकिन ऐसा कैसे हो सकता है? तुम दोनों तो एक दूसरे से बहुत प्यार करती थी।
वो मुझे सिर्फ दोस्त समझता था माही, और मैंने ही उसकी दोस्ती को प्यार समझ लिया था।
फिर?
फिर कुछ नहीं, वो किसी और से प्यार करता था और मेरे प्यार के लिए उसे छोड़ नहीं सकता, इसलिए उसने मुझे ही छोड़ दिया।
हसन,
जी मामा।
आज बहुत टफ दिन गुजरा तुम्हारा ऑफिस में।
जी मामा, काफ़ी मीटिंग्स थी इसलिए ऑफिस भी नहीं जा सका। शुक्र है कि नूर वहाँ थी, उसने सब कुछ संभाल लिया।
हम्म माहिर ने तुमसे कोई बात की?
आ, किस बारे में?
मैंने उससे तुम्हारे बारे में बात की थी।
मेरे बारे में क्या मतलब?
मैं उसकी और तुम्हारी शादी करवाना चाहती हूँ,
व्हाट? मामा आप सब कुछ अच्छी तरीके से जानती हैं कि मैं ये सब नहीं चाहता।
क्योंकि वो तुम्हारे लिए परफेक्ट है।
उसने क्या कहा?
अभी तो कुछ नहीं, लेकिन मैं जानती हूँ उसको इनकार नहीं हो।
पर मुझे है, मैं नहीं चाहता कि मैं उससे शादी करूं।
तुम्हारे चाहने या ना चाहने से कुछ नहीं होता, और ये बात तुम बहुत अच्छी तरह से जानते हो। वैसे माहिर ने अब तक दिलावर भाई से बात कर ली होगी।
वो किसी से भी बात करे, मेरे फैसले पे कोई फर्क नहीं पड़ता। जो मैंने कल कहा था मैं आज भी उसी पर कायम हूं।
अच्छा ओके ओके, अल्लाह हाफिज़। फायजा वो मुझे लेने आ रहा है।
तो तुम मुझे छोड़कर जा रही हो।
सॉरी फायजा, मजबूरी है। तुम्हारे फोन के बाद ही उसका फोन आया था, लेकिन मैं उसे मना ही नहीं कर सकी। तुम तो जानती हो ना कि हसान के सामने मुझे कुछ नजर नहीं आता।
तुम्हें याद है मेरी इसी बात पर तुम नाराज होती थी कि मैंने तुम्हें इग्नोर क्यों किया था।
वो मेरा बचपना था फायजा, लेकिन अब ऐसा नहीं है। मैं मानती हूँ मैं इस वक्त गलत थी, लेकिन अपनी गलती मान कर जैसे तुमसे दोस्ती कर ली ना मैंने।
तो आज तुम अपने दिल की बात कह ही दो माही।
हाँ मैं भी यही सोच रही हूँ, हो सकता है जी जान ने उससे बात की हो और वो मुझे प्रपोज करने के लिए सरप्राइज देना चाहता हो।
अल्लाह करे ऐसा ही हो। Wish you all the very best.
Thank you Faiza, तुम बहुत अच्छी हो।
हाफिज़।
बिलाल की वजह से उसकी जॉब चली गई।
क्या? उसे जॉब से कौन निकाल सकता है? बॉस तो यहाँ बैठे हैं।
तुमसे अपना ट्रिप नहीं छोड़ा जा रहा और उसने जॉब छोड़ दी। तो तुमसे अच्छी तो वही हुई ना जिसे
तुम्हें तो बस मौका चाहिए होता है मुझे टॉन्ट करने का।
मौका तो तुम देती हो।
अच्छा ठीक है, तुम्हें फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं है, मैं बॉस से उसकी जॉब के बारे में बात करूंगी।
मैंने इसलिए कॉल की थी कि तुम मुझे उससे उसका एड्रेस लेकर दे सकती हो।
क्यों? एड्रेस तो तुम खुद भी ले सकते हो, फोन नंबर तो है ना तुम्हारे पास।
असल में मैंने उससे कल बहुत मिसबिहेव किया, तो फ़ोन पे बात नहीं हो सकती, मैं फेस टू फेस उससे माफ़ी मांगना चाहता
मुझसे तो सॉरी करना दूर की बात है, इस बारे में तो तुमने सोचा भी नहीं होगा। और फिर मायरा के साथ।
हूँ। वो ये सब डिजर्व करती है क्योंकि उसने बिलाल की वजह से अपनी जॉब छोड़ दी है, जिससे उसका कोई ताल्लुक नहीं है। और मेरे कल वाले बिहेवियर पर उसने एक लफ्ज नहीं कहा। अगर यही बात मैं तुम्हें कह देता तो तुम कितनी बार मुझे गिनवा चुकी होती।
मुझे तुमसे कोई बात ही नहीं करनी है, ओके?
हाँ मत करो, बस मुझे उससे एड्रेस लेकर सेंड कर दो।
माही, मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता।
स्टॉप it Hasan, मुझे इस तरह की बातें मजाक में भी पसंद नहीं।
मैं मजाक नहीं कर रहा हूँ, I am really very serious. और मैं तुम्हें जिस लड़की से मिलवाने जा रहा हूँ वो मेरी दोस्त नहीं है, वो दरअसल वही लड़की है जिससे मैं शादी करना चाहता
हसान, ये बात तुमने मुझे पहले क्यों नहीं बताई?
हूँ। मैं इस बारे में तुमसे फेस टू फेस बात करना चाह रहा था और इसीलिए तुम्हारे आने का वेट कर रहा था, पर ममा ने तुमसे पहले ही बात करके सारी बात खराब कर दी।
तो क्या जी जान को इस बारे में नहीं पता?
माही, तुम मुझे अच्छी तरीके से जानती हो कि मैं कितना स्ट्रेट फॉरवर्ड इंसान हूँ। ये बात मैंने ममा को सबसे पहले बताई थी, फिर भी पता नहीं उन्होंने मेरी बात क्यों नहीं मानी और तुमसे ही बात पता नहीं क्यों करती। देखो, शादी तो मेरी होनी है तो लड़की भी मेरी पसंद की होगी, और मैं चाहता हूँ कि ममा को कन्विंस करने में तुम मेरी मदद करो।
और अगर वो नहीं मानी तो तो क्या तुम उनके अगेंस्ट जाओगे?
देखो माही, इस बारे में मैंने भी कुछ नहीं सोचा, पर मैं पूरी कोशिश करूंगा ममा को मनाने की, और इसमें तुम्हें मेरी मदद करनी होगी भाई।
कैसी हेल्प?
भाई, मैं चाहता हूँ कि तुम अंकल को मना कर दो ताकि मॉम को मनाने के लिए मुझे कुछ टाइम और मिल जाए।
और अगर ऐसा मैं ना करूँ तो?
तुम ऐसा कर ही नहीं सकती। मैं तुम्हें बहुत अच्छी तरीके से जानता हूँ, मुझे जब भी तुम्हारी मदद की ज़रूरत पड़ेगी तुम मेरी मदद करो।
Don't worry, मैं उनसे बात करती हूँ।
मुझे तुमसे यही उम्मीद थी। Thank you so much.
अपना thanks अपने पास रखो, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है, किसी और को देना।
अच्छा ठीक है।
इतनी अच्छी खुशबू आ रही है खाने की।
तुम खाना चख के देखना, खाना भी बहुत अच्छा बना है।
अच्छा, अपने मुंह मियां मिट्ठू।
बेटा जब तुम खाना चखोगी ना तो अपनी उंगलियां चाट लोगी।
हाँ मैं टेस्ट भी कर लूंगी। मुझे ये बताओ तुम पहले पहन क्या रही हो?
क्या मतलब? मैं तैयार हूँ मायरा।
तुम तैयार हो? ये कपड़े पहनोगी तुम?
हाँ क्यों, इस ड्रेस में ऐसा क्या है?
अच्छा ही क्या है इनमें? देखो तुम्हारे बॉस आ रहे हैं, कुछ उनकी इज्जत का भी ख्याल कर लो। उनकी कजन आ रही है साथ, क्या सोचेंगे दोनों? ऐसी असिस्टेंट है उनकी जो ढंग के कपड़े भी नहीं पहनती।
मायरा ये थोड़ा ज्यादा नहीं हो गया?
तुम ज्यादा कर रही हो, जाओ जाके चेंज करो।
नहीं, मेरा भी चेंज करने का दिल नहीं चाह रहा, ऐसे ही ठीक है।
बस बैठी रहो तुम ऐसे ही, मैं तो जाके चेंज कर रही हूँ।
अब कोई जरूरत नहीं है तैयार होने की, वो लोग आने वाले होंगे।
मैं ऐसे मासी बन के किसी के सामने नहीं जा सकती। Thank you very much, मैं जा रही हूँ चेंज करने।
मायरा तुम ये ड्रेस पहन रही हो?
आप ज्यादा ओवर लग रहा है क्या?
नहीं, बहुत अच्छा लग रहा है।
और मैं?
तुम तो हो ही अच्छी, तुम तो और भी अच्छी लग रही हो।
Thank you.
चलो मैं तुम्हारे बाल बनाऊं।
नहीं नहीं, बाल मैं ऐसे ही रखूंगी। Thank you.
Myra तुम्हारी जॉब का क्या हुआ?
नहीं, मैंने अभी तक अच्छी तरह ढूंढी नहीं, ढूंढूंगी तो मिल जाएगी।
मुझसे अपनी बेटी की आंखों में आंसू बर्दाश्त नहीं होता, और अगर इस बार भी ऐसा हुआ ना तो मैं सब कुछ भूल जाऊंगा।
वो सिर्फ मेरा है, उसे मुझसे कोई नहीं छीन सकता, कोई भी नहीं। और मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती कि मेरे और इसके दरमियान कोई आए।
यूं ही मौसम की अदा देख के याद आया है, किस कदर जल्द बदल जाते हैं जाना जाना जाना।